गौरैया जैसी इस छोटी सी चिड़िया को आपने ज़रूर देखा होगा। ये नन्ही सी चिड़िया अपनी पूंछ हमेशा ऊपर नीचे करती रहती है। ऐसा कहा जाता है कि इस पक्षी के अंदर खुद को अदृश्य करने की अद्भुत क्षमता होती है। ये पक्षी गर्मियों के मौसम में गायब रहता है, अर्थात किसी को दिखाई नहीं देता, मगर इसकी आवाज़ें सुनाई ज़रूर देती हैं। इस पक्षी के बारे में कहा जाता है कि इसके सिर में एक जादुई शिखा होती है जिसकी सहायता से ये खुद को अदृश्य करने में सक्षम होता है। इसके सिर पर उगने वाले शिखा को अगर कोई इंसान हासिल कर ले और उसे चांदी की धातु में रखकर ताबीज बनाकर पहन ले तो वह इंसान जब चाहे तब अदृश्य हो सकता है। इस प्रकार इंसान वो सारी चीज़ें हासिल कर सकता है जिसे वह पाना चाहता है। मतलब इंसान सुपर पावर बन सकता है। ऐसे कई महान ज्ञानी लोगों द्वारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डाले गए वीडियो मौजूद हैं जिसे देखकर आप भी अदृश्य होने की शक्ति इस चिड़िया के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, इस बात में कितनी सच्चाई है? क्या वास्तव में इस चिड़िया के सिर में कोई जादुई शिखा निकलती है जिसे प्राप्त कर इंसान अदृश्य होने की शक्ति प्राप्त कर सकता है? दोस्तों, यह सब कुछ जानने के लिए वीडियो को पूरा अवश्य देखें, फिर comment में अपनी बात रखें। इसको खंजन पक्षी के नाम से जाना जाता है और अंग्रेजी में इसे Wagtail bird कहा जाता है। इस पक्षी को मोटासिलिडी परिवार के मोटासिला जीनस के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है। इसका आकार आठ इंच से नौ इंच तक लंबा होता है। हमारे देश में खंजन की कुल छह प्रजातियां देखने को मिलती हैं, जिनको इनके रूप रंग के अनुसार नाम दिया जाता है, जैसे white wagtail, citrine wagtail, white browed wagtail, western yellow wagtail, grey wagtail व फॉरेस्ट Wagtail. बारिश का मौसम समाप्त होते ही हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों से ये पक्षी मैदानी इलाकों में आते हैं। सर्दियों तक यह खंजन पक्षी मैदानी इलाकों में रहते हैं। मई में वापस ठंडे पर्वतीय क्षेत्रों में चले जाते हैं। मैदानी इलाकों में ये पक्षी नदी, तालाब, झील, नहर व अन्य जलाशयों के पास अपना ठिकाना बनाते हैं और हमारे घरों, खेत, खलिहानों तक आसानी से देखे जाते हैं। इनका भोजन छोटे छोटे कीड़े, मक्खी, मच्छर आदि होते हैं। ये बाकी चिड़ियों की तरह कूद कूद कर नहीं चलता है, बल्कि दौड़ते हुए चलता है। ये बहुत चंचल स्वभाव का पक्षी होता है और हमेशा चौकन्ना रहता है। अपनी पूंछें हमेशा ऊपर नीचे करता रहता है। इसकी उड़ान लहलहाती हुई होती है और जब ये उड़ान भरता है तो चिट चिट की आवाज़ निकालता है। और अब बात करते हैं इसी मासूम खंजन पक्षी से जुड़े अंधविश्वास के बारे में।
दोस्तों, जैसा कि स्पष्ट है कि ये पक्षी मैदानी इलाकों में अक्टूबर नवंबर से लेकर अप्रैल मई तक ही रहता है। बाकी गर्मी शुरू होने पर हिमालय के ठंडे पर्वतीय इलाकों में चला जाता है। इसीलिए लोगों में अंधविश्वास है कि बाकी दिनों में यह खुद को अदृश्य कर लेता है। दूसरा जो कहते हैं कि इसके सिर पर मार्च अप्रैल तक शिखा आ जाती है, फिर जो इंसान इसे प्राप्त कर ले वो अदृश्य होने कर सकता है। दोस्तों, इस शिखा वाले बात में भी जरा सी सच्चाई नहीं है, सब अंधविश्वास और कोरी मान्यताएं हैं। इसी के चलते हर साल हजारों खंजन पक्षी मारे जाते हैं। कुछ अंधविश्वासी लोग तांत्रिक ओझाओं बाबाओं के कहने पर इस प्यारे से पक्षी को पकड़कर कैद कर लेते हैं और सिर पर शिखा उगने का इंतजार करते हैं। शिखा तो उगती नहीं, लेकिन ये चंचल पक्षी कैद में दम जरूर तोड़ देता है। अगर इस पक्षी के सहारे लोग अदृश्य होने की शक्ति प्राप्त कर सकते तो अब तक चारों ओर शक्तिमान ही घूम रहे होते हैं और लोग बिना कुछ काम किए अमीर बनकर घूम रहे होते हैं। इसलिए चंद लोगों के बहकावे में आकर इस नन्ही सी चिड़िया को ना पकड़ें, ना उन्हें कैद करें। इनके चहचहाहट और इनकी अटखेलियाँ प्रकृति की सुंदरता में चार चांद लगाती हैं। कठिन मेहनत से ही आप अमीर बन सकते हो। नेवले और गिलहरी के रास्ता काटने से न तो आपको धन प्राप्त होगा, न ही धतूरे और तांबा से सोना बन पाएगा। इसलिए प्रकृति में रहने वाले प्यारे जीवों को स्वतंत्र रूप से घूमने दें। किसी जीव को तकलीफ में डालकर आप कभी भी धनवान नहीं बन सकते। दोस्तों, आशा करते हैं कि ये छोटा सा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment में अपनी राय ज़रूर दें कि वीडियो कैसा लगा।